नमस्कार साथियों, मैं हरिराम कुमार आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं हाईटेक के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। आज हम बात करने वाले हैं जेट के application form के बारे में। कौन कौन सी गलती आप करोगे उस पे सजग रहना है, सचेत रहना है, इसके बारे में आज हम जानकारी करेंगे। पिछली बार दो चार बच्चे ने सिग्नेचर में गलती कर दिया, फोटो लगाने में गलती करते हैं, नाम लिखने में गलती करते हो, डेट ऑफ बर्थ अपना सही से आप नहीं देखते हो, इन सब पे ध्यान रखना है क्योंकि आपके एग्जाम अप्रैल छह को खत्म होंगे और जेट का लास्ट फॉर्म है 27 मार्च। तो आपको खुद ही फॉर्म भरना पड़ेगा, ई मित्र पे जाके भरना पड़ेगा, तो आपको समस्या आएंगे। तो इस वीडियो को केयरफुली देखें, ध्यानपूर्वक देखना कि कौन-कौन सी गलती आपसे हो सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट मैं बता दूं आपको कि जेट का application form 20 फरवरी से ही भरे जा रहे हैं, ठीक है। अब कब तक भरे जाएंगे? 27 मार्च तक ये भरे जाएंगे, 27 मार्च तक ये भरा जाएगा। दो पॉइंट आप अपने नोट्स में ऊपर लिख लेना। 20 फरवरी से भरे जा रहे हैं, कब तक भरे जाएंगे? 27/3 तक भरे जाएंगे। एग्जाम डेट कब है? चौदह पांच, चौदह मई को एग्जाम है, 14 मई को इसका एग्जाम है। चाहे वो बच्चा जेट का हो, ट्वेल्थ पास किया हो, चाहे वो बीएससी पास किया हुआ, प्री पीजी का एग्जाम देगा या पीएचडी का एग्जाम देगा, इनके लिए फॉर्म भरे जाते हैं ये ज्वाइंट एंट्रेंस टेस्ट। अब हम बात करें, ये लिख दिया 20 फरवरी से 27 मार्च तक, एग्जाम डेट चौदह पांच दो हजार, जेट प्री पीजी पीएचडी के लिए ये होंगे एग्जाम। आईसीआर का एग्जाम जो होगा 26 अप्रैल से लेकर 29 अप्रैल के बीच होंगे किसके? आईसीआर का एग्जाम। अब यहां हम बात करें, कुछ ये लैंडलाइन नंबर दिए गए हैं, आपको कुछ प्रॉब्लम आएंगे तो आप डायरेक्ट इनसे बात कर सकते हैं। 5 बजे के पहले बात करना है, ऐसे ही ये फोन उठाते नहीं है, 5 बजे के बाद तो बिल्कुल नहीं उठाएंगे, तो ये ध्यान रखना है। अब आप गलती कहां करते हो? एक तो अपना नाम आप सही लिखना, दूसरा फादर नेम बिल्कुल सही, मदर नेम जो होंगे वो, पर ये अपना मैंडेटरी नहीं, ये name, date of birth important, signature जहां लगाना है, जैसे फोटो है उसके नीचे सिग्नेचर पेस्ट करना है तो यहीं पे आप पेस्ट करें, अपना ही सिग्नेचर पेस्ट करना। ई मित्र वाले से भरवाते हो, उनके पास बहुत सारे सिग्नेचर होते हैं, दूसरे का सिग्नेचर पिछली बार क्या किया है, एक लड़के का सिग्नेचर किसी और का सिग्नेचर लग गया, उसको एग्जाम में बैठने नहीं दिया, ये ध्यान रखना। मैं खुद था उस समय, फिर भी बहुत कहने पे भी, रिक्वेस्ट करने पे भी उन्होंने एंट्री नहीं दिया। Aadhaar number, S C S T E W S इनका सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए, बना लेना आप, इन सब चीजों की जानकारी होनी चाहिए। अब बात करते हैं फी का, तो आप केवल ये ध्यान रखना, एस सी एस टी के जो कैंडिडेट है ना, उनका फी कितना है, 150। अब बाकी प्रोस्पेक्टस में और लिखे हुए, जनरल ओबीसी इसके अलावा जो भी हैं उनके फी कितना है बताओ, 1400 रुपए। अब स्टूडेंट जो ट्वेल्थ पास अभी चल रहा है तो वो क्या लिखेंगे फॉर्म में, अपियरिंग, क्योंकि अभी आपने आपका एग्जाम हो रहे हैं, अभी रिजल्ट आना बाकी है, तो आप ये अपियरिंग लिख देना। यहां भी गलती करते हैं लड़का सेक्स में, मेल फीमेल और एक बोथ आएगा, तो आपको ये तो पता होगा कि आप लड़का हो या लड़की, तो ये गलती मत कर देना।
अब हमारे जो कोर्स चल रहे हैं ऑनलाइन नौ सौ निन्यानवे रुपये में ही कोर्स चल रहा है। कुछ नहीं, सिंपल आपको Hi-tech classes Google Play Store से डाउनलोड करना, केवल नौ सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है। ढाई हजार से तीन हजार स्टूडेंट्स अभी इसमें पढ़ रहे हैं। हिंदी में इंग्लिश और इंग्लिश मीडियम के बैच दोनों अलग अलग सेपरेट बैच है और कंप्लीट कोर्स इसमें डाला हुआ है। अगर अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लेना। एग्रीकल्चर के सभी नोटिफिकेशन इस चैनल पे आपको तुरंत मिलते हैं, सबसे पहले मिलते हैं और सबसे कम प्राइस में इंडिया का नंबर वन डिजिटल प्लेटफॉर्म बना है हाईटेक क्लासेस, और इसके लिए मैं तहे दिल से आप लोग का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं दोस्त। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।